नमस्कार दोस्तों, suruchi A1 kitchen में आपका स्वागत है। आज हम एक चाट की रेसिपी देखेंगे। चाट एक ऐसी डिश है जो हर किसी को पसंद होती है। वैसे तो हम अलग-अलग चाट बनाते हैं, जैसे कि आलू चाट, चना चाट, पापड़ी चाट, मिक्स फ्रूट चाट आदि, लेकिन आज हम बनाने वाले हैं नमक पारे का चाट, जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए इसे देखते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट कीजिए। तो चलिए बनाते हैं नमक पारे का चाट। नमक पारे का चाट बनाने के लिए हम लेंगे नमक पारे, इसे जीरा शंकर पाए या फिर खारे शंकर पाए बोलते हैं। इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाली है, अगर आपने उसे नहीं देखा होगा तो आप उसे देख सकते हो। एक मीडियम साइज टोमेटो को मैंने कट कर लिया है। एक बड़े आलू को मैंने उबाल कर उसके छिलके निकाल कर बारीक पीसेस कर लिए हैं। स्वीट कॉर्न के दाने को मैंने उबाल के लिया है और उबालते समय थोड़ा सा नमक डाल दिया था। जीरा पाउडर, चाट मसाला, चीनी, नमक। एक कटोरी गाढ़ा दही लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा दूध लिया है। यहाँ पे मेरा दही थोड़ा खट्टा है, इस वजह से मैं उसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अगर आपका कम खट्टा दही होगा तो आप दूध मत ऐड कीजिए। अभी दही में डाल देते हैं एक टेबलस्पून चीनी। यह ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं होगी तो आप मत डालिए। दही में चीनी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अभी हम चाट बनाना स्टार्ट करते हैं। एक कटोरी लेंगे, उसमें डाल देंगे नमक पारे। यहाँ पे मेरे मीडियम साइज के नमक पारे हैं, इस वजह से मैं उसके पीसेस नहीं कर रही हूँ। अगर आपके बड़े साइज के नमक पारे हो तो उसके पीसेस करके लीजिए। उसके ऊपर डाल देंगे उबले हुए आलू, इस तरह से मैश करके डालेंगे। इसके ऊपर डाल देंगे स्वीट कॉर्न जो हमने उबाल के लिए है। इससे हमारे चाट की टेस्ट और बढ़ जाएगी। वैसे भी उबले हुए स्वीट कॉर्न खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इस तरह से मैं इन्हें डाल रही हूँ। इसके ऊपर एक लेयर डाल देते हैं नमक पारे। आप यहाँ पे प्याज भी डाल सकते हो अगर आपको पसंद हो तो। अभी इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ दही। इस तरह से अच्छे से डाल के लेते हैं दही को। आप यहाँ पे टोमेटो सॉस, इमली की चटनी, हरी चटनी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे सिंपल चाट बना रही हूँ, इस वजह से नहीं डाला। अभी हम इसके ऊपर डाल देंगे टोमेटो के पीसेस इस तरह से। थोड़े से स्वीट कॉर्न डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि नमक पारे में भी नमक होता है। चौथा एक चम्मच डाल देते हैं चाट मसाला, इसे अच्छे से फैला के डालेंगे। जीरा पाउडर डाल देंगे चौथे एक चम्मच, उसे भी फैला के डालेंगे। उसके बाद डाल देंगे थोड़ा सा दही इस तरह से।
आप यहाँ पे काकड़ी, अनार के दाने भी डाल सकते हो। अभी फिर से थोड़े से नमक पारे डाल देते हैं। यहाँ पे तैयार है हमारा नमक पारे का चाट। यह सिंपल और टेस्टी चाट आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.